नमस्कार हमारे यूट्यूब चैनल कोशिक क्लासेज में आपका स्वागत है आज हमकक्षा बार्वी का अध्याए 13 लेकर आए हैं जिसे लिखा गया है धरमवीर भारती जी के दुआरा और जिनकी रचना है काले मेगा पानी दे तो पहले हम लेकर परीचे पड़ेंगे उसके हम जरू करते हैं धरमवीर भारती जी का जनम सन 1926 में इलाबाद उत्तर प्रदेश में हुआ था और इनके लिए कहा जाता है कि आजादी के बाद के सहिते कारों में इनका विशिष्ट इस्तान था इनकी कविताएं कहानिया उपन्यास निभन हिंदी सहिते के उपलवदिया मानी जाती हैं और इनके लिए एक खास बात ये थी कि हर उमर हर वर्की के पाटकों के बीच इनकी अलग अलग रचनाएं लोग प्रिय थी इनके प्रमुक रचनाएं हैं कनुप्रिया साथ गीत वश ठंडा लोहा बंगली का आकरी मकान गुनाहों का देवता सूरज का ठेले पर हिमाले आदी हैं इनके प्रमुक सम्मान हैं पधमसरी व्या सम्मान वैसाइते के कई अन्य राश्टिYeah पुरसकार इनका निदार 1947 में हो गया था जिसमें अपनी दीदी के यहां पर गए और वहां के उनकी बाते याद आईु ने लेख अपनी दीदी के यहाँ पर गए हुए थे बहुत तेज गर्मी थी और बारिश नहीं हो रहे थी और उस गर्मी से सभी लोग परिशान थे तब 10-12 वर्ष और 16-18 वर्ष के जो लड़कों का समू था वो बादलों से वर्षा के लिए प्रातना कर रहा था कि किसी तरह से बारिश हो जाए और वे नंगे बदन सिरफ एक निकर पहने हुए हो थे और सावले लड़के एक स्थान पर एकित्रत हो जाते थे और जैकारा लगाते थे कि बोल गंगा मया की जै और जैकारा सुनते ही लोग कहोते सावधान हो जाते थे और सभी इस्तरियां लड़कियां अपने अपनी खिडियों से जाकने लग जाती और इन लोगों को इंदर स और जो कुछ लोग उने से चिर्थे थे उन्हें ये में डक मंडली भी कह कर पुकार देते थे बच्चों को और और ये टोली लड़कों की जो गलियों में पहुंच जाती थी अप्रेमेगा स о समी तरहे ए निर कि आओ से दार Cornsheet पानी की कमी हो रही थी कुए सूक जाते थे परंतु घर में थोड़ा सा सेज कर रखा हुआ मतलब थोड़ा सा इखटा के अवा पानी घड़े भर कर रखे हुए उनके सिर्पर डाल दी जाते थे उपर से तक उने तर कर दिया जाते था और फिर वो भीगे बदन से फिर जमी का महना था, जेडा, साड का महिना था और कुए सूके लग गए थे नलों में पानी नहीं आ रहा था और सेहरू के पिक्षधा गाउं की दसा बहुत ज़्यादा खराब हो गए थी 커피ेतों में खेती नहीं की जारह थी जो ताइं और बुयाई prophecy नहीं गोर्य हो रहे थी और जल लेकिन वो सब के सब बेकार हो गये थे और अंतिम उपाय था कि मेगों से पानी लेने के लिए कि बातलों से किस तरह से पानी लिया जाए तो ये आखरी उपाय था इंडर सेना का लेकिन लेखक नहीं चाहते थे उन्हें लग रहा था कि यह अंधविश्वास है पानी की बरबादी है क्योंकि पानी तो वैसे ही नहीं आ रहा और फिर इन पर डाल दिया जाए पानी तो बेकार हो जाएगा पानी इसलिए वो कहते थे कि जो भारती हैं वो इस अन्विश्वास में फच जाते हैं और इसी कारान अंग्रेजों से पिछड़ गए थे लेखक भी इसी उमर के थे लेकिन वो कुमार सुधार सभा के मंत्री थे इसलिए उन्हें समा सुधार का जोश जादा था और लेखक को अपनी बचपन में ही सबसे अधिक जो प्यार था वो अपनी जीजी से मिला था और वे उमर में उसकी मां से भी बड़ी थी और लेखक का वैसे उनसे कोई रिस्ता नहीं था परन्तु वो अपने बेटे बहुंगों से भी जादा उनसे प्रेम करती थी वे तीज तोहार हो या पूजा पाठ अनुष्टान हो आदी में लेखक से ही करवाती थी जब उनकी दीदी पानी डालने उनके लिए बच्चों पर जा रही थी तो उन्होंने मना किया कि ये सही नहीं है क्योंकि ये उन्हें अन्विश्वास लगा और दीदी से पानी की बाल्टी नहीं उट रही थी उसके हाट पैर कांप रहे थे पर लेखा खेकी गुसे में वही पर खड़े रहे और नहीं उन्होंने लड़ू मट्री खाई और नहीं ओ दीदी से बोले तब बहुत तेज गुसा आ रहा था उन्हें फिर उनकी दीरी ने उनका सिर अपनी गोध में रखकर उसे समझाने लगी कई उधारन दिये उन्हें कि ये पानी की बरबादी नहीं है यदि हम थोड़ा सा पानी इंद्रदेवता को दे देंगे तो वो हमें बहुत सारा पानी द दान का बड़ा महतु बताया पर लेखक क्या है खुष्णे में खोड़े रहे और वो कुछ नहीं बोले फिर दीदी ने आके उन्हें और बाते समझाए कि जिस तरह से किसान हैं 30-40 मन अनपैदा करने के लिए वो क्या करता है 5-6 किलो ग्यों खेट में फैंक देता है बहाई दुगना चोगना पानी हमें दे सके इस तरह से उन्होंने उधारन बताए कि कुछ दान देने से वापस उसका दुगना फल मिलता है फिर मठरी लेखक के मूं में डालते हुई बोली देख बिना तयाक के द्यान नहीं होता है अगर तेरे पास लाखों करोडों रुपए है तो उसमें से तू दो चार रुपए किसी को दे दे तो यह है क्या त्याग हुआ त्याग तो वह होता है जो चीज तेरे पास भी कम है और जिसको तुझे भी जरुवत है और अपनी जरुवत पीछे रखकर दूसरे का कल्यान करे तो उसे त्याग कहते हैं दान तो वह होता ह उसी का फल मिलता है तो इस तरह की बातों से वो समझाने की उसने कोशिश कर रही थी फिर लेखक ने सुचा कि पचास वर्स पहले कि ये बात लेखक को याद आई कि उन्होंने कहा कि मेरे अंदर ये मनी मन में कचोट रही है बात कि देश में आज भी प्रतेख व्यक्ति अपनी मांगों की बाते करता है परंदु देश को देता कुछ नहीं है सब अधिकारों की बाते करते हैं लेकिन करतों कोई याद नहीं करता है सबका एक मात्र लक्ष है स्वार्थ सभी दूसरों के ब्रष्टाचार की चर्चा करते हैं परंदु ये नहीं सोचते कि वे तो कही बिष्टचार के अंग तो नहीं बन गए हैं काले बादल उम्रे हैं पानी जमा जम बर्सता है परंतु गगरी फूटी हैं बैल प्यासे के प्यासे रह जाते हैं देश की विकाश की योजनाई बनती हैं और धन उपलब कराया गया परंतु जनता अब भी भूकी भी प्यासी प बनी और उससे क्या हुआ कि सारी जनता सरफ भूकी ही रह गई क्योंकि योजना बनकर वहीं की वहीं बंद हो जाती हैं और उसका लाव उनको नहीं मिल पाता और यह ऐसे थी कभी भी नहीं बदल पाती तो यह उन्होंने पचास वर्स पहले के बात लेखा को याद आती चली क्योंकि लेखा के अनुसार पचास वर्स हो चुके थे उन बातों को जब वो दीदी के यहां पर गए आशा करते हूं कि आपको यह अध्याय समझ में आ गया होगा यदि आपको यह पसंद आया तो इससे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद आपको् यह झाइ अधिये यहाँinely करें दो, अा गव Al- dal-प talk एध और, उजगे शचस्क बेदे हो यहाँ. झाइक हर वो जड़ शब एण ह में अ माझा है ब्लाइक हो आएदे हो यहर्शवादाब